कमी है तो आज इस प्रेम की कमी है इस प्यार की कमी है तो यह जहां पर इतनी कमी है इसके लिए तरस रहा है इंसान घर में किसी सदस्य से बात करें वो कहता है कि मैं तो प्यार के लिए तरसता रहता हूं एक छट में रहते हैं फिर भी छट के नीचे रहते हैं फिर भी प्यार के लिए तरस रहा हूँ पिता कहता है प्यार के लिए तरस रहा हूँ बेटे ने नाक में दम की हुई है जहां तहां जाता है हमारी बदनामी करवा रहा है कोई प्यार नहीं आता है तो कड़वे बोल जब भी घर में परवेश करता है पूरे गुसे में लाल पीला हुआ रहता है यानि कि घर्ट में छट के नीचे भी प्यार की कमी है समाज में चले जाएं प्यार की कमी है रिष्टों में प्यार जो है हमारा वो भी कमजोर होता चला जा रहा है ऐसा शितिल होता चला जा रहा है तो चारों तरफ एक प्यार की कमी होती चली जा रही है तो प्यार की जरूरत ये हर किसी को है प्रेम हिर्दे में बस जाए तो प्यार ही बांडते चले जाएं प्यार के भागीदार हर किसी को बनाते चले जाएं और भक्त जनों की विशेष्टा ऐसी होती है कि ये प्यार बांडते हैं, प्यार के भागीदार बनाते हैं, केवल उनी को नहीं जो इन से प्यार करते हैं ये तो उस वरिक्ष की तरह होते हैं, जो देखते नहीं है कि कौन नीचे आके खड़ा हो गया है उसको ही छाया देते चले जाते हैं यह उस नदी के मानिंद होते हैं जो नहीं देखते कि कौन आया है पानी भरने के लिए यह तो हर किसी को प्रेम देते चले जाते हैं और यहां तक कि जो इन से प्रेम नहीं करते उनको प्रेम करते चले जाते हैं दुनिया में तो ये एक कवस्ता होती है, ये नजरिये होते हैं, ये भाव होते हैं, कि मुझे प्रेम करोगे तो मैं तुम्हे प्रेम करूँगा, लेकिन जैसे बाइबल में भी हज़रत इसा मस्य जी ने भी कहा, कि इसमें महता है, कि जो आपसे प्यार नहीं करता है, उससे कोई प्रेम का भाव रख रहे हो, उसमें महता है, इसमें क्या महता होई कि उसने आपको दे दिया, आपने उसको दे दिया, प्यार, तो इसमें क्या महता है, इसमें क्या महता है, इसमें क्या विशेश्चता है, हुआ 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 हुआ